जय हिंद दोस्तों, आज के टॉप डिफेंस हेडलाइंस हैं। भारत भी बनाएगा अब अपने देसी आयरन डोम को। भारतीय वायुसेना लाइसेंस के तहत क्रिस्टल मेज एक्स थर्टी वन पी और आर सत्ताईस ई टी वन को तैयार करेंगी। प्रोजेक्ट चीता के तहत हेरॉन्स ड्रोन को मिलेंगे तीन भारतीय हथियार। भारत और फ्रांस 2024 फरवरी तक तीन उन्नत स्कॉर्पियन श्रेणी की पनडुब्बियों पर हस्ताक्षर करेंगे। बढ़ते बड़े डिफेंस अपडेट की तरफ, जो कि आयरन डोम को लेकर आ रही है। आप सब जानते हैं कि दुनिया भर में इजराइल के आयरन डोम का लोहा माना जाता है। ऐसे में दोस्तों भारत भी अब अपने स्वदेशी आयरन डोम को तैयार करने वाला है, जिसके लिए भारत ने अपनी तैयारियों को तेज कर लिया है और 2028 से 2029 तक भारत अपने देसी आयरन डोम को महत्वपूर्ण जगहों पर भी तैनात कर देगा, जो कि दुश्मनों के फाइटर जेट्स, ड्रोन और मिसाइल जैसे हमलों से रक्षा करेंगे। हालांकि दोस्तों इसे लेकर आधिकारिक तौर पर रक्षा मंत्रालय की तरफ से कोई जानकारी नहीं आई है। इजरायली आयरन डोम की अगर बात की जाती है तो इसमें एक बैटरी की सीरीज होती है जो कि रडार के इस्तेमाल से शॉर्ट रेंज रॉकेट्स का पता लगा सकती है और उन्हें हवा में खत्म कर देती है। दरअसल प्रोजेक्ट कुशा के तहत डीआरडीओ नए एलआर सैम सिस्टम यानी कि long range surface to air missile system को तैयार कर रहा है और साथ ही ये भी कहा गया है कि लॉन्ग रेंज सर्विलांस और फायर कंट्रोल रडार्स वाले मोबाइल एलआर सैम में अलग अलग तरीके की इंटरसेप्टर मिसाइलें होंगी जो कि 150 किलोमीटर, 250 किलोमीटर और 350 किलोमीटर की रेंज तक दुश्मन को हवा में निशाना बना सकती हैं। जैसे कि मैंने बताया कि इसमें तीन लॉन्ग रेंज इंटरसेप्टर मिसाइलें होंगी और इसकी सिंगल शॉट किल की प्रोबेबिलिटी 80% होगी, वो भी सिंगल मिसाइल लॉन्च के लिए, और 90% तक सैल्वो लॉन्च होगा। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों आर्मेनिया अब भारत से एक बड़ी मदद लेना चाहता है, जिसके तहत आर्मेनिया सोवियत और रशियन जो डिफेंस इक्विपमेंट्स हैं उन्हें भारत की मदद से मॉडर्नाइज करना चाहता है और इनमें वेस्टर्न सिस्टम को इंटीग्रेट करना चाहता है। आर्मेनिया इसके लिए भारत से बातचीत भी कर रहा है और कहा यह जा रहा है कि आर्मेनिया के पास मौजूदा रशियन टी सेवेंटी टू टैंक्स की जो फ्लीट है उन्हें अजरबैजान के द्वारा जो लॉइटरिंग म्यूनिशंस हैं उनसे काफी नुकसान पहुंचा है और करीबन आर्मेनिया के 260 टैंक्स और जो आर्मर्ड व्हीकल्स हैं वो बुरी तरीके से क्षतिग्रस्त हुए हैं। ऐसे में अब आर्मेनिया भारत से सोवियत और रशियन जो डिफेंस इक्विपमेंट्स हैं उन्हें मॉडर्नाइज करवाएगा। चलिए बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों CARACAL ने भारत में छोटे हथियारों की पेशकश की है। दोस्तों संयुक्त अरब अमीरात स्थित CARACAL आधुनिक C M P nine submachine gun, Caracal E F pistol और स्नाइपर राइफल सहित छोटे हथियारों की एक श्रृंखला की पेशकश करने के लिए भारतीय सुरक्षा बलों के साथ बातचीत करा है। पिछले हफ्ते मिलीपोल इंडिया के उद्घाटन कार्यक्रम में CARACAL के सीईओ ने कहा कि हमारा भारतीय भागीदार आईकॉम छोटे हथियारों का पूरा उत्पादन करेगा, जिसमें कि CARACAL ई एफ पिस्तौल आधुनिक सी एम पी नाइन शामिल है, सबमशीन गन कार 814, कार 816, साथ ही कार 817 टैक्टिकल राइफलें, C S R three zero eight bolt action sniper राइफलें, C S A three three eight semi automatic sniper राइफलें और कार 817 डी एम आर tactical राइफलें शामिल है। भारतीय कंपनी आईकॉम ने भारत में स्थानीय छोटे हथियारों के निर्माण की सुविधा के लिए संयुक्त अरब अमीरात की CARACAL के साथ साझेदारी की है। इस साल की शुरुआत में अबू धाबी में आइडेक्स 2023 के दौरान शुरू किया गया ये सहयोग संयुक्त अरब अमीरात से भारत में रक्षा वस्तुओं के लिए पहली बार टेक्नोलॉजी ट्रांसफर का प्रतीक है। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों, तीन एडवांस कलवरी क्लास की जो पनडुब्बी जिनका निर्माण किया जाना है उसके लिए फॉर्मल एग्रीमेंट अगले साल यानी कि फरवरी 2024 में साइन किया जा सकता है। कहा जा रहा है कि ये जो तीन सबमरीन्स हैं उनमें प्रत्येक की लागत करीबन दस हजार करोड़ रुपए तक हो सकती है, जिसका कारण यह है कि इनमें कई तरीके के इन्हांसमेंट्स किए जाएंगे, जैसे कि AIP system, advance lithium battery pack इनमें इंटीग्रेट किया जाएगा। इसके अलावा पनडुब्बी के सेंसर्स और इक्विपमेंट्स में भी कई तरीके के परिवर्तन किए जाएंगे। यही नहीं, इसके अलावा फ्रांस ने भी भारत को एक और ऑफर दिया है इसके साथ, जिसके तहत वो इसमें एडवांस हथियारों को लगा कर देगा, जैसे कि F twenty one heavy weight torpedo और चौदह सौ किलोमीटर रेंज वाली नेवल स्कैल्प क्रूज मिसाइल। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों, रक्षा मंत्रालय ने लाइसेंस के तहत छह मिसाइल सिस्टम्स को बनाने का, जिनमें कि साठ प्रतिशत स्वदेशी कंटेंट होगा और इन्हें भारतीय कंपनियां तैयार करेंगी, जिसमें कि 110 किलोमीटर रेंज वाली आर सत्ताईस eighty one infrared guided air to air missile, दो सौ साठ किलोमीटर रेंज वाली improved K H thirty five anti ship missile, आठ किलोमीटर रेंज वाली Mistral air to air missile, एक सौ बीस किलोमीटर रेंज वाली क्रिस्टल मिस टू जो कि लॉन्ग रेंज टारगेट के लिए प्रिसीजन अटैक करेगी, और एक सौ दस किलोमीटर रेंज वाली X thirty one P anti radiation missile और तीस किलोमीटर रेंज वाली हाई स्पीड लो ड्रैग यानी कि H S L D two जो बॉम्ब्स है उनका निर्माण लाइसेंस के तहत किया जाएगा। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ, जो कि Tejas mark two fighter jet को लेकर आ रही है। कहा जा रहा है कि एक बार तीसरा और चौथा जो pre production Tejas mark two तैयार हो जाते हैं और ये प्रोग्राम से जुड़ता है तो एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एजेंसी इनमें चार एयर टू एयर मिसाइल का सर्टिफिकेशन और इंटीग्रेशन शुरू कर देगी, वो भी फेज वन के तहत, जिससे कि ये जो एयरक्राफ्ट है वो प्रोडक्शन में एंटर हो जाएगा। और इसके बाद भारतीय वायुसेना इस फाइटर जेट के हथियारों के एकीकरण का जो कार्यक्रम है उसे अपने हाथ में लेगी, जिससे कि तेजी से इन एयरक्राफ्ट्स को वायुसेना में शामिल किया जाएगा और सभी हथियारों को टेस्ट करने में भी कम समय लगेगा। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों, एच ए एल ने एक एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट जारी किया है भारतीय कंपनीज के लिए, जो कि स्वदेशी रूप से लाइन रिप्लेसमेंट, यूनिट स्पेयर और मटेरियल का डिजाइन और डेवलपमेंट करेंगी, जिनका इस्तेमाल एस यू थर्टी एयरक्राफ्ट में होता है। और ये जो स्वदेशी प्रोडक्शन है वो न केवल लागत प्रभावी होगा, बल्कि ये जो फॉरेन सप्लायर्स हैं उन पर निर्भरता को भी कम कर देगा क्रिटिकल कंपोनेंट्स के मामले में।
बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों कुछ खबरें सामने आई हैं जिसमें यह कहा जा रहा है कि अड़सठ हेरॉन ड्रोन्स को तीन स्वदेशी हथियारों से लैस किया जाएगा प्रोजेक्ट चीता के तहत, जिसमें कि चार किलोमीटर रेंज वाली UAV launch precision guided munition, आने वाली extended range UAV launch precision guided munition और 15 किलोमीटर रेंज वाली हेलिना और ध्रुवास्त्रा एंटी टैंक गाइडेड मिसाइलें शामिल हैं। इसके अलावा 5 किलोग्राम से लेकर 50 किलोग्राम के जो बम्स हैं उनके लिए फिजिबल स्टडी भी पूरी हो चुकी है इन ड्रोन्स में लगाने के लिए। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों रक्षा मंत्री के नेतृत्व में रक्षा अधिग्रहण परिषद की जो होने वाली बैठक है, जिसमें कि कई आकर्षक प्रस्ताव पेश किए जाने हैं। इसमें अतिरिक्त 97 Tejas mark one A fighter jet, चौरासी सुखोई थर्टी एम के आई विमानों के लिए सुपर सुखोई थर्टी अपग्रेड और जो दूसरे क्रिटिकल एनहांसमेंट्स हैं उन्हें करने की मंजूरी का अनुरोध शामिल है, जो कि भारत के आधुनिकीकरण प्रयास में एक महत्वपूर्ण प्रगति को दर्शाता है। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों भारतीय सेना ने लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर प्रचंड के 70 किलोमीटर रॉकेट और 20 एमएम की टरेट गन की सफलतापूर्वक फायरिंग की है और ये जो टेस्ट है वो दिन और रात दोनों समय में किया गया, जिसका मकसद है कि युद्ध की स्थिति में एलसीएच के शक्ति प्रदर्शन को साबित करना। एलसीएच प्रचंड से सफलतापूर्वक हथियारों की फायरिंग भारतीय सेना के लिए हवाई युद्ध में एक नए युग की शुरुआत का संकेत देती है। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों भारतीय थल सेना और भारतीय वायुसेना की 120 सैन्य कर्मियों वाली टुकड़ी संयुक्त सैन्य अभ्यास काजिन 2023 के सातवें संस्करण में भाग लेने के लिए कजाकिस्तान के लिए रवाना हो गई है। इस सैन्य अभ्यास का आयोजन 30 अक्टूबर से 11 नवंबर 2023 तक कजाकिस्तान में किया जाएगा। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने कतर की एक अदालत द्वारा मौत की सजा पाए आठ पूर्व भारतीय नौसेना के कर्मियों के परिवारों से मुलाकात की और उन्हें यह आश्वासन दिया है कि भारत सरकार उनकी रिहाई के लिए हर संभव प्रयास करेगी। एस जयशंकर ने आठ लोगों के परिजनों से मुलाकात के बाद सोशल मीडिया एक्स पर पोस्ट किया है कि आज सुबह कतर में हिरासत में लिए गए आठ भारतीयों के परिवारों से उन्होंने मुलाकात की है और उन्होंने इस बात पर जोर दिया है कि सरकार इस मामले को सर्वोच्च महत्व देती है। बता दें कि कतर के पूर्व दूत दीपक मित्तल, जो कि वर्तमान में प्रधानमंत्री कार्यालय में संयुक्त सचिव हैं, वो इस प्रयास में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहे हैं। मित्तल की आखिरी विदेश यात्रा कतर में थी और जब आठ लोगों को हिरासत में लिया गया तो वो पश्चिम एशियाई देश में थे। उन्होंने उन लोगों से मुलाकात की है जब भारतीय पक्ष को उन तक राजनयिक पहुंच प्रदान की गई थी। मित्तल ने हाल ही के वर्षों में एक राजनयिक के रूप में कई संवेदनशील मुद्दों को भी संभाला है। हालांकि कतर भी जानता है कि अगर उसने अपनी चलाई तो शायद कतर को भी बहुत मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है। बात बिल्कुल सीधी है कि कतर किस देश से पंगा ले रहा है। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। भारत सरकार के आत्मनिर्भर भारत पहल के अनुरूप एमएसएमईज के द्वारा तीन पच्चीस टी बीपी टक के निर्माण और वितरण के लिए Messrs shop shipyard private limited के साथ अनुबंध को संपन्न किया गया। और ये जो टक्स हैं दोस्तों वो भारतीय शिपिंग रजिस्ट्रार के वर्गीकरण नियमों के अनुसार तैयार किए गए हैं। टक की उपलब्धता नौसेना के जहाजों और पनडुब्बियों को बर्थिंग और अनबर्थिंग मोड और सीमित पानी में युद्धाभ्यास के समय सहायता की सुविधा प्रदान करने के लिए भारतीय नौसेना की परिचालन क्षमताओं को बढ़ाएगी। तो फिलहाल ये अभी तक के टॉप डिफेंस और स्पेस अपडेट्स। वीडियो के संबंध में कोई प्रश्न, जवाब है, आपको कोई सवाल है, कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर पूछ सकते हैं। मिलता हूं नई जानकारी के साथ। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।